SYL नहर विवाद के मामले में Supreme Court में केंद्र सरकार के द्वारा जल शक्ति मंत्रालय ने अपना स्टेटस रिपोर्ट दाखिल कर दिया। जल शक्ति मंत्रालय की तरफ से यह कहा गया है कि Supreme Court के आदेश के मुताबिक पंजाब और Haryana सरकार ने जनवरी में आपस में बैठकर इस विवाद को सुलझाने के लिए मीटिंग किया, लेकिन अभी फिलहाल इस पूरी समस्या का कोई समाधान निकलते हुए नजर नहीं आ रहा है। जल शक्ति मंत्रालय की तरफ से यह भी कहा गया कि मंत्रालय की तरफ से इस विवाद को सुलझाने के लिए पूरा प्रयास किया जा रहा है, लेकिन इस विवाद को सुलझाने के लिए दोनों राज्य सरकारों को थोड़ा और समय देने की आवश्यकता है। हालांकि इस पूरे मामले पर पंजाब सरकार की तरफ से जो दलील दी गई या जो मीटिंग हुई, उस मीटिंग में यह कहा गया कि बंदोबस्त एक्ट जो 1985 में फिलहाल बनाया गया था, सबसे पहले SYL के विवाद से पहले दोनों राज्य सरकारों के बीच में इस एक्ट पर चर्चा होनी चाहिए। आपको बता दें कि इस एक्ट के मुताबिक 2004 में 1.6 एमएफ पानी Haryana सरकार को दिया जाना है, लेकिन साफ तौर से यह कहा गया है कि उससे ज्यादा पानी Haryana सरकार को दिया जा रहा है। लिहाजा अब रबी और जो ब्यास नदी है वो सूख चुकी है, ऐसे में Haryana को और अतिरिक्त पानी नहीं दिया जा सकता है। Haryana सरकार की तरफ से यह कहा गया है कि जो फिलहाल जमीनें SYL नहर विवाद के लिए बनाने की बात Supreme Court के द्वारा कही गई है, उस पूरे मामले को लेकर Supreme Court अभी कोई अहम आदेश जारी करे। हालांकि Haryana सरकार और पंजाब सरकार से इस समाधान को निपटाने के लिए Supreme Court ने दोनों राज्य सरकारों के मुख्यमंत्री से एक साथ बैठकर मीटिंग करने के लिए कहा था और यह कहा था कि अगर दोनों राज्य सरकारें आपस में बैठकर इस समस्या का समाधान नहीं निकालती हैं तो Supreme Court को और केंद्र सरकार को पहल करने की आवश्यकता है। अब जब केंद्र सरकार की तरफ से Supreme Court में स्टेटस रिपोर्ट दाखिल करके ये बताया गया है कि फिलहाल अभी दोनों राज्य सरकारों की तरफ से समाधान निकालने की कोई आ, कोई रास्ता या कोई रूप देखने को नहीं मिल रहा है, लिहाजा और समय देने की आवश्यकता है। तो देखना बेहद अहम होगा कि अब जब SYL के मामले पर अगली सुनवाई Supreme Court में होगी तो केंद्र सरकार और Supreme Court इस मामले में क्या कुछ अहम आदेश जारी करता है। कैमरामैन बीनू के साथ सुशील पांडे, News18 दिल्ली। SYL नहर विवाद के मामले में Supreme Court में केंद्र सरकार के द्वारा जल शक्ति मंत्रालय ने अपना स्टेटस रिपोर्ट दाखिल कर दिया। जल शक्ति मंत्रालय की तरफ से यह कहा गया है कि Supreme Court के आदेश के मुताबिक पंजाब और Haryana सरकार ने जनवरी में आपस में बैठकर इस विवाद को सुलझाने के लिए मीटिंग किया, लेकिन अभी फिलहाल इस पूरी समस्या का कोई समाधान निकलते हुए नजर नहीं आ रहा है। जल शक्ति मंत्रालय की तरफ से यह भी कहा गया कि मंत्रालय की तरफ से इस विवाद को सुलझाने के लिए पूरा प्रयास किया जा रहा है, लेकिन इस विवाद को सुलझाने के लिए दोनों राज्य सरकारों को थोड़ा और समय देने की आवश्यकता है। हालांकि इस पूरे मामले पर पंजाब सरकार की तरफ से जो दलील दी गई या जो मीटिंग हुई, उस मीटिंग में यह कहा गया कि बंदोबस्त एक्ट जो 1985 में फिलहाल बनाया गया था, सबसे पहले SYL के विवाद से पहले दोनों राज्य सरकारों के बीच में इस एक्ट पर चर्चा होनी चाहिए। आपको बता दें कि इस एक्ट के मुताबिक 2004 में 1.6 एमएफ पानी Haryana सरकार को दिया जाना है, लेकिन साफ तौर से यह कहा गया है कि उससे ज्यादा पानी Haryana सरकार को दिया जा रहा है। लिहाजा अब रबी और जो ब्यास नदी है वो सूख चुकी है, ऐसे में Haryana को और अतिरिक्त पानी नहीं दिया जा सकता है। Haryana सरकार की तरफ से यह कहा गया है कि जो फिलहाल जमीनें SYL नहर विवाद के लिए बनाने की बात Supreme Court के द्वारा कही गई है, उस पूरे मामले को लेकर Supreme Court अभी कोई अहम आदेश जारी करे। हालांकि Haryana सरकार और पंजाब सरकार से इस समाधान को निपटाने के लिए Supreme Court ने दोनों राज्य सरकारों के मुख्यमंत्री से एक साथ बैठकर मीटिंग करने के लिए कहा था और ये कहा था कि अगर दोनों राज्य सरकारें आपस में बैठकर इस समस्या का समाधान नहीं निकालती हैं तो Supreme Court को और केंद्र सरकार को पहल करने की आवश्यकता है। अब जब केंद्र सरकार की तरफ से Supreme Court में स्टेटस रिपोर्ट दाखिल करके ये बताया गया है कि फिलहाल अभी दोनों राज्य सरकारों की तरफ से समाधान निकालने की कोई आ, कोई रास्ता या कोई रूप देखने को नहीं मिल रहा है, लिहाजा और समय देने की आवश्यकता है। तो देखना बेहद अहम होगा कि अब जब SYL के मामले पर अगली सुनवाई Supreme Court में होगी तो केंद्र सरकार और Supreme Court इस मामले में क्या कुछ अहम आदेश जारी करता है। कैमरामैन बीनू के साथ सुशील पांडे, News18 दिल्ली।